Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So दोस्तों, आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी होने वाली है क्योंकि मैं आपको दो अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बताना चाहता हूं जिसमें 2022 batch एलिजिबल है या ऑफ कैंपस ड्राइव है 22 batch के लिए या कैंपस ड्राइव है 22 batch के लिए। सैलरी 6 से 8 LPA तक है या उससे ज़्यादा भी हो सकती है, डिपेंड करेगी कि कौन सी कंपनी आपको कितना पैकेज दे रही है। 60% का क्राइटेरिया नहीं है, स्किल्स बेस्ड जॉब है, B E, B Tech, M E, M Tech, M C A courses यहाँ पर एलिजिबल है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट अपॉर्चुनिटी HP की तरफ से, दूसरी अपॉर्चुनिटी Media.net की तरफ से। देखिए HP की तरफ से मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि जो, अ, उनके एम्प्लॉय हैं स्टाफिंग एडवाइजर एट HP, उन्होंने यहाँ पर बोला है dear placement officers, we would like to connect with you to discuss, uh, discuss on 2022 campus hiring full time employment opportunity for technical support role. Work location will be Bengaluru. Interested TPO can leave your contact details here. मैं आपको यहाँ पर बता दूं उन्होंने campus hiring full time employment opportunity बोली है और यहाँ पर इंटरेस्टेड टीपीओज अपनी डिटेल्स जो है यहाँ पर दे सकते हैं। तो ये जो अपॉर्चुनिटीज़ है 22 batch के लिए या हायरिंग 22 batch है, तो ये आपके College में भी हो सकती है स्पेसिफिक, क्योंकि डिपेंड करेगा टोटली HP टीम पे कि वो यहाँ पर किस टाइप से आपके जो College के टीपीओ है या जो आपके College के टीपीओ सर है या जो College का एडमिनिस्ट्रेशन है वो किस टाइप से यहाँ पर जो है प्रोसेस को फॉलो करते हैं। आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, मैं इसकी लिंक दूंगा आपको, ठीक है। आपको ये जो लिंक है इस लिंक पे जाना है, ठीक है। सबसे बड़ी बात इस लिंक पे जाना है, मैं आपको लिंक दूंगा, ये लिंक आप अपने College प्लेसमेंट्स ऑफिसर्स के साथ शेयर कर दीजिए क्योंकि फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट है टेक्निकल सपोर्ट रोल के लिए। HP बहुत अच्छी कंपनी है दोस्तों, आप उनके रिव्यूज़ पढ़ सकते हैं और हम सभी HP के बारे में जानते ही हैं, लैपटॉप यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ये आपको College की तरफ से प्रोसेस बताई जाएगी, बस आपको ये जो लिंक है ये अपने College को जो है फॉरवर्ड करनी है, ठीक है। तो इसमें काफ़ी सारे कोर्सेज एलिजिबल हो सकते हैं जैसे कि B E, B Tech, M E, M Tech, M C A, ठीक है। अब यहाँ पर क्राइटेरिया रहेगा नहीं रहेगा, क्या पैकेज रहेगा वो आपको फिर आगे बताया जाएगा। सेकेंड अपॉर्चुनिटी जो है वो Media.net की तरफ से, hey tech grads, here is an exciting opportunity for 2022 grads at Media.net, associate web, web application developer या डेटाबेस डेवलपर का है। मैं आपको यहाँ पर बता दूं, आप यहाँ पर टेक्नोलॉजी पे वर्क करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपको ट्वेल्थ जनवरी के पहले पहले ये फॉर्म फिल करना है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि we prefer students from Mumbai based campuses. अब यहाँ पर उन्होंने चीज़ लिखी है मुंबई पुणे, तो आपको कुछ नहीं करना है, देखिए फॉर्म फिल कर दीजिए क्योंकि वो टोटली डिपेंड रहेगा Media.net टीम पे, क्योंकि उन्होंने यहाँ पर एक पॉइंट मेंशन कर रखा है। आपको अपनी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है क्योंकि आपकी डिटेल्स जो आप शेयर करेंगे वो क्रूशियल पैरामीटर्स रहेगा कि आपकी प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड हो फर्दर राउंड्स के लिए। ग्रेजुएशन आपकी कंप्लीट हो 2022 में 6 से 8 LPA तक का पैकेज है, BE, BTech, computer engineering, computer science, IT, ठीक है। तो ईमेल आईडी जो है आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी जो है उसे फिल करना है।
देख लेते हैं कि ईमेल आईडी फिल करने के बाद वो आपकी क्या क्या इन्फॉर्मेशन पूछ रहे हैं, ठीक है। जैसे नेक्स्ट पे जाते हैं तो name, personal email address, contact, current location क्या है, प्रेफर्ड लोकेशन क्या है, यहाँ पर तीन लोकेशन दे रखी, complete college name, graduation, post graduation degree, B Tech या एम टेक, ठीक है। तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग या आईटी, मैथमेटिकल कंप्यूटिंग या other companies you have intern, ठीक है, आपने इंटर्नशिप जिसमें करी हो, आप अपने इंटर्नशिप से एक्सपीरियंस और उसके जो इम्पैक्ट है वो शेयर कर सकते हैं। आपके पास अभी कोई प्री प्लेसमेंट ऑफर या फुल टाइम ऑफर है क्या? अगर है तो कंपनी का नाम और डेजिग्नेशन मेंशन कीजिए। आपकी रेज्यूमे की जो लिंक है गूगल ड्राइव या ड्रॉप बॉक्स पे, उसको शेयरेबल लिंक बना के यहाँ पर पेस्ट कीजिए। आपको Media.net क्यों ज्वाइन करनी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने यहाँ पर पूछी है, पर मैं आपको यहाँ पर बता दूं उन्होंने चीज़ यहाँ पर ये लिख रखी है कि we prefer students from Mumbai based campus, तो उससे कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, दोनों अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है, मैंने आपको प्रोसेस बता दी है। और Media.net में 60% का कोई भी क्राइटेरिया नहीं है, उन्होंने यहाँ पर कुछ भी मेंशन नहीं कर रखा है क्राइटेरिया से। 6 से 8 LPA तक का पैकेज है, तो ज़रूर से इसमें अप्लाई कीजिए। आपको कोई डाउट आ रहा है आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching the video. Video को लाइक कीजिएगा।